नमस्कार, Nirala Construction में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनते हुए घर के लिए जो अंदर से और बाहर से प्लास्टर का काम किया गया है, इसके बारे में आप लोग को बताना चाहता हूं, दिखाना चाहता हूं। आपको पता है कि बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि घर का सिर्फ प्लास्टर का काम करवाने में, अंदर से और बाहर से प्लास्टर का काम करवाने में टोटल कितना बैग सीमेंट लग जाता है। तो दोस्तों, आप इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से समझ पाए, इसलिए मैं आपको इस घर के लिए जो अंदर से और बाहर से काम किया गया है इसका पूरा वॉकथ्रू के साथ मैं बताने वाला हूँ कि सिर्फ प्लास्टर करवाने में टोटल कितना बैग सीमेंट आपका लग जाएगा। और आप इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से समझ पाए, इसलिए मैं आप लोग को इसी बनते हुए घर के लिए जो छत की ढलाई से पहले तक का काम किया गया था उसको भी दिखा रहा हूँ, ताकि आपको हर चीज़ बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाए, आपको डिज़ाइन के बारे में भी कुछ आइडिया लग जाए। तो देखिए, प्लास्टर से पहले ये घर कुछ इस तरीक़ा से दिखता था। चलिए अब देखते हैं कि प्लास्टर के बाद में इस घर में कितना चेंजेस आया है और छत के ढलाई से लेकर के जो प्लास्टर तक का काम किया गया, मतलब सिर्फ प्लास्टर तक का जो काम किया गया, उसमें टोटल कितना बैग सीमेंट अब तक लग चुका है। दोस्तों, आप बहुत अच्छे तरीके से सब चीज़ को समझ पाए और अपने बनने वाले घर के लिए प्लास्टर के लिए जो सीमेंट लगेगा उसका एनालिसिस कर पाए, इसलिए मैं आपको सबसे पहले इसके साइज़ के बारे में बताना चाहता हूँ। तो इसे 40 फीट बाई 40 फीट, मतलब 1600 स्क्वायर फीट में बनाया जा रहा है घर को। साथ में कॉर्नर पे घर का लुक को बढ़ाने के लिए इनर पोर्टिको का निर्माण भी किया जा रहा है। थोड़ा सा मैं आपको घर के लिए फ्रंट व्यू को भी दिखा देता हूँ। हालांकि प्लास्टर का काम बाहर से और अंदर से ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। देखिए कुछ इस तरीके से इस घर के लिए फ्रंट व्यू है और जल्दी से चलते हैं अंदर, देख लेते हैं किस तरीके से प्लास्टर का काम किया गया है और टोटल कितना बैग सीमेंट लग चुका है, इसके बारे में भी हम लोग अभी जानने वाले हैं। तो साढ़े चार फीट बाई सात फीट के आसपास का आपको मेन एंट्रेंस गेट मिलता है। जैसे ही आप घर में एंटर करते हो इस सोलह सौ स्क्वायर फीट के घर में, यहाँ पे मिलता है किचन, यहाँ पे मिलता है पूजा रूम, वहाँ पे master bedroom attached toilet bathroom के साथ, वहाँ पे मिलता है दूसरा रूम, यहाँ पे मिलता है सीढ़ी, उसके साथ साथ यहाँ पे मिल जाता है कॉमन टॉयलेट और बाथ, उसके साथ साथ एक और आपको रूम यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो तीन बेडरूम के साथ hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ सीढ़ी और पूजा रूम के साथ पोर्टिको वाला बनता हुआ यह घर है, जिससे 1600 स्क्वायर फीट में बनाया जा रहा है। ऑलमोस्ट प्लास्टर का काम कंप्लीट हो चुका है। आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए इसलिए मैंने आपको इस घर के लिए अंदर से और बाहर से जो प्लास्टर का काम किया गया था और जो भी काम किया गया है उसके बारे में बता दिया, दिखा दिया, ताकि आपको सब चीज़ बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। हालांकि घर के छत के ऊपर में हेडर रूम का काम नहीं किया गया, इसलिए वहाँ प्लास्टर का काम नहीं किया गया है। और सामने की तरफ स्टेनलेस स्टील का रेलिंग का प्रयोग किया जाएगा छत के ऊपर, इसीलिए यहाँ पे आप देखेंगे तो पैरापेट वाल का भी काम यहाँ पे नहीं किया। तो दोस्तों, काम तो आपने बहुत ही अच्छे तरीक़ा से जान लिया है, देख लिया है घर के अंदर से और बाहर से।
अब जान लेते हैं कि इस घर के लिए जो प्लास्टर का काम किया गया, सिर्फ प्लास्टर का काम करवाने में टोटल कितना बैग सीमेंट लगा। याद रहे, मैं छत के ढलाई से पहले तक का बिल्कुल भी जिक्र नहीं कर रहा हूँ। ये एक सोलह सौ स्क्वायर फीट में बनता हुआ घर है, जहाँ पे तीन कमरा के साथ hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ सीढ़ी, पूजा रूम, उसके साथ पोर्टिको का काम आप देख पा रहे हो। सिर्फ प्लास्टर करने की बात कर रहा हूँ कि सिर्फ प्लास्टर करने में टोटल कितना बैग सीमेंट लगा। तो इस घर के ठेकेदार के अनुसार इस घर का काम को, जो प्लास्टर का काम है उसको करने में लगभग 130 बैग के आसपास में सीमेंट है वो लगा। तो दोस्तों अब हम लोग जान लेते हैं कि आखिर सिर्फ सीमेंट में टोटल कितना रुपए तक का खर्चा आ चुका है इस घर का प्लास्टर का काम करवाने में। तो अगर आप 130 बैग को 350 से गुना कीजिएगा तो आपका आ जाता है पैंतालीस हज़ार पाँच सौ। मतलब 130 बैग जो सीमेंट लगा है हमारे यहाँ तीन सौ पचास रुपये के रेट अभी चल रहा है एक बैग सीमेंट का, तो सिर्फ साढ़े पैंतालीस हज़ार रुपये के आसपास तक का सीमेंट इसमें आया हुआ है। इस घर को बनाने में कितना ईंट लगा, कितना बालू लगा, कितना टोटल सीमेंट लगा, कितना सरिया लगा, ये स्टेप वाइज वीडियो में आप लोग के लिए लाऊंगा। हालांकि आज मैंने सिर्फ आपको बताया है कि प्लास्टर में कितना बैग सीमेंट लगा है। जैसे जैसे आने वाले दिन में आप लोग के लिए वीडियो अपलोड करूंगा, देखते जाइए, आपको अपने बनने वाले घर के लिए बहुत सारा आइडिया है वो लग जाएगा। ऐसे ही बहुत सारा बनता हुआ घर का डिज़ाइन और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.